गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, शुरू करते हैं आज कुछ नया सीखना। आज की हमारी मैथमेटिक्स वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर है 127। आज की डेट है सेवन ट्वेल्व यानी कि दिसंबर 2021। बच्चों, आज हम करेंगे Division. अपना नाम, अपनी टीचर का नाम, क्लास एंड सेक्शन अपनी वर्कशीट पे ज़रूर लिखेंगे। सबसे पहले है चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। जो चित्र एक तो बना दिया, पर चित्र दो जब बनाया तो उसमें कुछ गलतियां हैं। आपको क्या करना है, अपने ही फ़ोन से स्क्रीनशॉट लेना है और उन गलतियों को गोला लगाकर भेजना है। जैसे कि एक गलती है ये, यहाँ पे देखिए कुछ नहीं है, जबकि यहाँ पे कुछ बना हुआ है, तो एक गलती तो ये है। बाकी गलतियाँ भी ढूंढिए और अपनी स्क्रीनशॉट मोबाइल से लेकर भेजिए। बच्चों, आज हमारी वर्कशीट का नाम है कक्षा पुस्तकालय यानी कि क्लास लाइब्रेरी। प्यारे बच्चों, आपको अपनी कक्षा पुस्तकालय यानी कि क्लास लाइब्रेरी से किताबें पढ़ना अच्छा लगता है ना? हर बार की तरह इस बार भी स्कूलों में बहुत सारी किताबें आई हैं। अध्यापक अध्यापिका को नई किताबों को सभी कक्षा पुस्तकालयों यानी कि क्लास लाइब्रेरीज में वितरित करना है। नीचे तालिका में किताबों और कक्षाओं की संख्या दी गई है। क्या आप इन किताबों को हर कक्षा में बराबर बांटने में अध्यापक अध्यापिका की मदद करेंगे? बच्चों, आपको अपने अध्यापक या अध्यापिका की मदद करनी है किताबों को बराबर बांटने में। अब देखिए कौन-कौन सी किताबें आई हैं। कहानियाँ हिंदी की कहानियों की, कहानियाँ अंग्रेज़ी की, व्याकरण हिंदी की, व्याकरण अंग्रेज़ी की, शब्दकोश यानी कि डिक्शनरी अंग्रेज़ी से हिंदी, चित्र पहेली। ये छः किताबें आई हैं। कितनी आई हैं और कौन-कौन सी कक्षा में बांटनी है। ये जो कहानियाँ हिंदी की हैं पचास किताबें हैं, पाँच कक्षाओं में बांटनी है। इसी तरह ये अंग्रेज़ी की किताब कहानियाँ जो है पैंसठ हैं, सिक्सटी फाइव, ये पाँच कक्षाओं में बांटनी है। इसी तरह व्याकरण हिंदी की छत्तीस थर्टी सिक्स किताबें आई हैं, तीन कक्षाओं में बांटनी है। व्याकरण अंग्रेज़ी सत्ताईस हैं, तीन कक्षाओं में बांटनी है। शब्दकोश अंग्रेज़ी से हिंदी में बारह किताबें हैं, दो कक्षाओं में बांटनी है बराबर। और चित्र पहेली की चालीस किताबें हैं, चार कक्षाओं में बराबर बांटनी है। तो देखिए बराबर बांटनी है तो यानी कि हर कक्षा को मिलने वाली किताबों की संख्या हमें पता लगानी है इस कॉलम में।
और बराबर बांटनी है तो यानी कि हमें क्या करना है, डिवाइड यानी कि भाग करना है। और ये है भाग का निशान, इस तरह ये भाग का निशान होता है। तो पहले है पचास किताबें हैं, उनको हमें पाँच कक्षाओं में बांटना है। तो लिखा हुआ है पचास किताबों को हमें बांटना है पाँच कक्षाओं में। तो इस तरह हम सिंबल बना देंगे। अब हमें बांटना है और किस तरह बांटेंगे कि हर कक्षा में, जैसे ये पाँच कक्षा हैं, एक दो तीन चार पाँच, इसमें पूरी बराबर बराबर किताबें बटे। तो या तो आप बांट के देख सकते हैं, जैसे अगर हमने पहले इनको पाँच पाँच सबको दे दी किताबें तो कितनी हो गई, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, अभी भी थोड़ी बची, फिर और पाँच पाँच दे दी। अगर हमने सबको दस दस दे दी, दस मिलाकर कितनी हो गई हमारी पचास किताबें। तो या तो हम ऐसे अंदाज़ा लगा सकते हैं या हम कर सकते हैं गुणा। अब गुणा कैसे करेंगे, हम इस तरह गुणा कर गुणा भी कर सकते हैं, या हम हम गुणा कैसे कर सकते हैं, हम ऐसे पता लग सकते हैं कि पाँच को हम किससे गुणा करें कि पचास आ जाए। तो ये दस से गुणा करेंगे तो पचास आएगा, या हम सीधा भाग कर सकते हैं। ये रहा भाग का निशान जो हमने लगाया है। अब भाग करने के लिए हमें बीच में लिखना है पचास और ये हमें निशान ऐसे बना देना है और इधर लिखना है पाँच। अब हमें पाँच का टेबल बोल सकते हैं, या जो हमने सीखा था ना पाँच की कूद लगाना, वो कूद लगाएंगे। तो पहले मान लो हम पाँच पे हैं, अब हमें कहाँ तक भागना है, ये पाँच तक। पाँच तक भागने के लिए तो वहीं रहेंगे हम, तो यानी कि एक ही पे रहेंगे, तो पाँच एक का पाँच हो जाएगा। और ये ज़ीरो अगर हम देखें तो ज़ीरो तो आगे आता ही नहीं है, पाँच से तो बड़ी बड़ी संख्याएँ आती है, तो इसके लिए हम ज़ीरो यहाँ लगा देंगे। तो इधर उत्तर में क्या आ गया, दस, तो यानी कि यहाँ हमने लिख दिया दस। तो इस तरह हम भाग कर सकते हैं। तो पचास को हमने पाँच में इक्वल बांट दिया और दस आ गया। इसी तरह ये लिखा है पैंसठ, तो हम हमें क्या करना है, पैंसठ को भाग करना है, भाग का निशान कितने कक्षाओं में, पाँच कक्षाओं में। अब हमें ये पता लगाना है। तो आप कितने भी तरीक़ों से पता लगा सकते हो, या तो आप ये सोच सकते हो कि पाँच कक्षा है और हर कक्षा में कितने कितने देंगे, तो सबसे पहले एक एक दो, फिर दोबारा एक एक दो, इस तरह जितना पैंसठ हो जाए तब तक वैसे कर सकते हैं, या फिर।